What is so special about AK 203? Recently Russian Federation के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन भारत आए हुए थे। दोनों देशों के फॉरेन और Defence मिनिस्टर्स मौजूद थे और ये पहला टू प्लस टू डायलॉग था। इस मीटिंग से दोनों देशों के बीच सिक्योरिटी और स्ट्रैटेजिक बायलैटरल रिलेशनशिप का मजबूत होना नजर आ रहा है। ये विजिट इसलिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि इंडिया और रशिया कई महत्वपूर्ण Defence deal भी कर रहे हैं। इनमें long range S four hundred surface to air missile defence system तो शामिल है ही, लेकिन पुतिन और इंडियन प्राइम मिनिस्टर की इस मीट का एक और की आउटकम है। ये है करीब 600 मिलियन डॉलर की लागत से बनने वाली करीब 6 लाख AK two zero three Kalashnikov assault rifles, जिसकी मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में ही होगी। ये दोनों देशों के एक जॉइंट वेंचर के अंडर की जाएगी। इस मैन्युफैक्चरिंग से मेक इन इंडिया इनिशिएटिव को स्ट्रॉन्ग बूस्ट मिलेगा। इन rifles में mostly Indian made components use होंगे। दोनों देश एक दूसरे को मजबूत ताकत मानते हुए टाइम टेस्टेड फ्रेंड कहते हैं। रशिया और इंडिया के Defence और स्ट्रैटेजिक रिलेशंस वास्तव में पिछले कई दशकों से चलते आ रहे हैं। व्लादिमीर पुतिन का इंडिया विजिट करना rifles की अटकी हुई डील के लिए एक सक्सेस रहा, क्योंकि twenty first India Russia annual summit में टोटल 28 अग्रीमेंट्स साइन हुए। इनमें से एक रशियन ओरिजिन की AK two zero three rifles deal भी है। लेकिन दोस्तों, इन AK two zero three rifles में ऐसा क्या खास है जिसके लिए इंडिया इतनी बड़ी मात्रा में इन्हें मैन्युफैक्चर करने वाला है? चलिए जानते हैं इस वीडियो में। The agreement to produce AK two zero three rifles. एक लंबे अरसे से रशिया इंडिया का एक कमिटेड Defence पार्टनर रहा है। दोनों देशों ने कई जॉइंट वेंचर्स पर साथ काम किया है और इंडिया ने कई वेपन सिस्टम रशिया के साथ बनाए हैं। ब्राह्मोस मिसाइल सिस्टम इसका एक अच्छा एग्जाम्पल है। दोस्तों, ब्राह्मोस एक universal long range supersonic cruise missile system है जो लैंड, सी और एयर कहीं भी लॉन्च किया जा सकता है। ये system anti ship and land attack roles के लिए डिजाइंड है। इससे इंडियन नेवी और इंडियन एयर आर्मी में इंडक्ट किया गया है। इस सिस्टम को डीआरडीओ, इंडियन गवर्नमेंट, रशिया की एक रॉकेट डिजाइनिंग ब्यूरो एनपीओएम और रशियन गवर्नमेंट ने जॉइंटली डेवलप किया है। ये केवल एक एग्जाम्पल है। AK two zero three rifles भी दोनों देश साथ में डेवलप करेंगे। इन rifles के लिए पैक्ट तो 2019 में साइन हुआ था, पर डील रॉयल्टी पेमेंट इश्यूज के कारण रुक गई थी। दरअसल ये डील शुरू तो 2018 में ही हुई थी, पर तब प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने अमेठी में एक प्रोडक्शन फैसिलिटी भी इनॉग्रेट की थी, लेकिन डील रुक गई थी।
लास्ट वीक व्लादिमीर पुतिन के इंडिया विजिट के बाद डील फाइनल हो चुकी है। इस 7.62 बाय 39 mm कैलिबर AK 203 rifles को 30 साल पहले इंडियन आर्म्स फोर्सेस में इंडक्ट की गई Indian small arms system rifles यानी इंसास rifles को रिप्लेस करने के लिए मैन्युफैक्चर किया जाएगा। इन rifles को अमेठी, उत्तर प्रदेश में Indo Russian rifles private limited यानी IRRPL, advanced weapons and equipments India limited यानी AWEIL, munitions India limited यानी MIL of India और रोजोबोरोन एक्सपोर्ट जॉइंटली डेवलप करेंगे। इंडियन फर्म्स इस जॉइंट वेंचर में 50.5% के स्टेक्स अपने पास रखेंगी, जबकि कलाशनिकोव के 42% स्टेक होंगे और रोजोबोरोन एक्सपोर्ट के 7.5%। ये ध्यान देने वाली बात है कि इंडियन आर्मी की ब्रांच राष्ट्रीय rifles और इंडियन आर्मी की कुछ इन्फेंट्री रेजिमेंट्स कलाशनिकोव rifles के सबसे बड़े यूजर्स हैं। ये रेजिमेंट्स इंडिया के इंसर्जरी हिट इलाकों में डिप्लॉयड रहते हैं, जैसे कश्मीर वैली और नॉर्थ ईस्ट। टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के एक हिस्से के रूप में पहली 70,000 rifles रशियन मेड कंपोनेंट्स के साथ आएंगी। जैसे ही मैन्युफैक्चरिंग शुरू होगी, इंडियन आर्मी को पहले 32 महीनों में 70,000 rifles मिल जाएंगी। Y AK 203। दोस्तों, इंडिया पिछले करीब 10 सालों से एक ऐसी rifle ढूंढ रहा था जो आर्म्ड फोर्सेस में इस्तेमाल हो रही इंसास को रिप्लेस कर सके। ये rifles इंसास के काफ़ी एडवांस्ड है और लाइट वेट होने के साथ-साथ ज़्यादा एक्यूरेट मानी जा रही है। नई rifles में इस्तेमाल टेक्नोलॉजी इन गन्स में हाईटेक एड ऑन्स लगाने में हेल्प करेंगी, जैसे कस्टमाइज्ड साइट्स और ग्रिप्स। एक rifle को केवल चलाना स्मूथ नहीं होना चाहिए, बल्कि इनमें एडवांस्ड फीचर्स भी सैनिकों को कॉम्बैट में हेल्प करते हैं। लंबी दूरी तक देख पाने की क्षमता, अच्छी ग्रिप, लाइट वेट होना ताकि पोर्टेबिलिटी अच्छी हो, एटसेट्रा फीचर्स गन को एक सूटेबल असॉल्ट इक्विपमेंट बनाते हैं। स्पेशल फोर्सेस के मिशन पर इस तरह के फीचर्स लाइफ सेवर हो सकते हैं। गवर्नमेंट के मुताबिक ये Assault Rifles काउंटर इंसर्जेंसी और काउंटर टेररिज्म ऑपरेशंस में इंडियन आर्मी की ऑपरेशनल एफिकेसी को सिग्निफिकेंटली बढ़ाएगी। दोस्तों, इंसास बिना मैगजीन और बायनेट के 4.15 किलोग्राम की होती है। वहीं AK थ्री का बिना मैगजीन के वज़न केवल 3.8 किलोग्राम है, यानी ये rifle इंसास से करीब 315 ग्राम हल्की है। इसका मतलब ये भी है कि इन 315 ग्राम में सैनिक कोई और सामान रख सकते हैं। AK 203 की लंबाई केवल 705 mm है, जबकि इंसास बायनेट के बिना 960 mm लंबी है। इसके अलावा AK 203 की शूटिंग इफेक्टिव रेंज करीब तीन फुटबॉल फ़ील्ड के बराबर, यानी 300 मीटर्स है। एम्यूनिशन की बात करें तो AK 203 में 7.62 बाय 39 mm एम्यूनिशन है। मैगजीन में भी काफ़ी फ़र्क है। इंसास की मैगजीन केवल 20 राउंड्स की होती है, जबकि AK 203 में 30 राउंड्स यानी 50 परसेंट ज़्यादा बुलेट्स होंगी। इंसास rifle दो तरह से गोली दागती है, सिंगल शॉट्स और थ्री राउंड बर्स्ट, जबकि AK 203 ऑटोमेटिक और सेमी ऑटोमेटिक मोड्स में चलाई जा सकती हैं। AK 203 को ज़्यादा एक्यूरेट बताया जा रहा है। इसमें बट स्टॉक यानी कंधे पर रखने वाला पोर्शन एडजस्टेबल है, अर्गोनॉमिक पिस्टल ग्रिप है और ट्रिगर फिंगर के लिए एडिशनल टैब है, जिससे इस rifle को पकड़ना और ऑपरेट करना इजी रहता है। इंसास को रिप्लेस करने के प्लान प्रॉम्प्टली अब इसलिए लिया गया क्योंकि देश के कई लोकेशंस में स्टेशनड ग्राउंड ट्रूप्स ने इंसास को लेकर कंप्लेंट की है। इंडिया के इस rifle हंट में AK 203 के सारे स्पेसिफिकेशंस फिट बैठते हैं, जिससे ये rifle एक सुपीरियर चॉइस बन जाती है। दोस्तों, AK 203 actually AK 47 का डेरिवेट है। इस rifle को दुनिया भर में मिलिट्रीज इस्तेमाल करती हैं। आफ्टोमात, कलाशनिकोवा और AK सीरीज। 1947 में वर्ल्ड वॉर टू के दौरान रशिया को जर्मन असॉल्ट के डिफेंड करने वाले मिखाइल कलाशनिकोव ने एक rifle डेवलप की थी। इस rifle को AK 47 नाम दिया गया था। ये rifle सोल्जर फ्रेंडली थी और किसी भी कंडीशन में ऑपरेशनल थी। यही कारण है कि AK 47 एक फेमस rifle है और आज भी इसकी रिलायबिलिटी के कारण ग्लोबली करीब 100 देशों की मिलिट्रीज इस rifle से इक्विप्ड हैं। कहा जाता है कि AK 47 को कहीं दफना भी दो और महीनों के बाद निकालो, तब भी केवल उसकी धूल ही हटाना पड़ता है और वो rifle फायर करने के लिए रेडी रहती है। AK 47 कई कंट्रीज जैसे Germany, Poland, Israel, North Korea और the US में लाइसेंस प्रोड्यूस की जाती है।
दोस्तों, एक ऐसी rifle भी है जिसका नाम ए के सीरीज पर ही रखा गया था, पर वास्तव में वो इस सीरीज की नहीं है। A K fifty six originally A K production की rifle नहीं है, बल्कि ए के फोर्टी सेवन की चाइनीज कॉपी है जो 1956 में बनाई गई थी। A K one hundred and A K two hundred series. A K one hundred series की assault rifles A K seventy four M के डिज़ाइन पर बेस्ड मॉडर्न रेंज rifles हैं। ये सीरीज अलग-अलग वेरिएंट्स जैसे 5.56 by 45 M M NATO, 7.62 by 39 M M Soviet and 5.45 by 45 M M Soviet में अवेलेबल हैं। इन rifles को कलाश्निकोव Assault Rifles की थर्ड जनरेशन rifles भी कहते हैं। इस रेंज में A K one zero one, A K one zero two, A K one zero three और A K one zero four etcetera शामिल हैं, जो world famous Kalashnikov A K forty seven के ही मॉडर्न वर्जन्स हैं। अब हम ए के टू हंड्रेड सीरीज पर फोकस करते हैं। इस सीरीज की एक rifle India बनाने जा रही है। ए के वन हंड्रेड एम सीरीज को ही नाम बदलकर ए के टू हंड्रेड सीरीज कहा जाता है। दोस्तों, ग्लोबली वेलफेयर बदल रहा है। कोई भी इक्विपमेंट एक समय के बाद पुराना हो ही जाता है। ऐसे में कुछ चेंजेस होना लाजमी है। इन्हीं चेंजेस के कारण सीरीज बदलती जाती हैं और अपडेटेड इक्विपमेंट्स मार्केट में आते जाते हैं। यही rifles के साथ भी होता है। 200 सीरीज में एक्सटर्नल इंप्रूवमेंट्स देखने को मिलती हैं। 200 सीरीज rifles के कई कॉन्फ़िगरेशंस बदले गए हैं। पिस्टल ग्रिप को इम्प्रूव किया गया है और फायर सिलेक्टर रीडिजाइंड है। ये फुल साइज और कॉम्पैक्ट वेरिएंट्स में आती है। ये फीचर्स ए के सीरीज की rifles को सोल्जर फ्रेंडली बनाने के लिए डिज़ाइन में लाए गए हैं। इन सीरीजेस के अलावा ए के ट्वेल्व और ए के फिफ्टीन सीरीज भी हैं, जो ए के फैमिली में सबसे नई हैं। इसके अलावा ए के थ्री हंड्रेड सीरीज सबसे लेटेस्ट सीरीज है, जिससे पुरानी नाटो बैटल rifles के रिप्लेसमेंट के ऑप्शन के तौर पर प्रमोट किया जाता है।